राजस्थान में एक सियासत भगवान देद नारायन मंदिर के दान पात्र में प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी के लिफाफे को लेकर भी है कॉंग्रिस की ओर से एक बारल तस्वीर पर दावा किया गया किस लिफाफे में प्रियंका गांधी ने सिर्फ 21 रुपे का चंदा दिया जिसे लेकर प्रियंका गांधी लगातार प्रियंका गांधी को निशाना बना रही है बीजेपी ने प्रियंका गांधी के बयान पर चुनाव आयोग से शिकायत की जिसके बाद चुनाव आयोग ने 30 अक्टूबर तक प्रियंका गांधी से जबाब मांगा है इस बीच आज तक संबाददाता शरत कुमार ने मंदर ट्रस्ट समिती से बातचीत कर लिफाफे का सत जानने के कोशश की जिस पर मंदर की ओर से कहा गया है कि ऐसे किसी लिफाफे का दावा मंदर की ओर से नहीं किया गया है जबकि मंदर समेती नेर हमने कभी दावा नहीं किया कि इसमें परदान मंदरी जी ने कोई लिफाफा डाला जब दान पातर बादवी छट मोट्सों के उपलक्स पर खोला गिया था उसमें भी मंदर समयतिने thôi, हमने कभी ये दावा नहीं किया कि ये मोधी जी का लिपाफा है उसमें क्या, कि एक लिफाफा खोलते हुए का वीडियो वारल हुआ उसमें से एकिस रुपए निकलते हुएगा उसके साथ में और भी लिपाफे थे, वो भी खोले गिये डाला था ऊस दान पेटी में परदान मंत्री जी हमरे चल रहे थे उसने दान पातर में कुछ राओज डाली होगी तो उस राची में जो दान पातर में बंडार में निकला वो राशी सब stinks तो क्यति कि अब आपको सुनाते हैं कि सरा राजिस्थान की चुनावी दौरों पर प्रियंका गांधी प्रधानमंत्री के लिफाफे वाले दावों को लेकर तंज कस रही हैं मैंने टीवी पे देखा कि स्री देव नरायन जी के मंदिर में मोदी जी गए और उन्होंने एक कुछ बक्सा होता है ना मंदिर का उसमें लिफाफ़ डाल दिया फिर उस लिफाफ़े को छे महीने के लिए किसी ने खोला नहीं कि मोदी जी ने डाला है छे महीनों बाद वहाँ के जो मंदिर के जो पंडित हैं और सब लोग इकठे हुए और टीवी वाले भी कैमरा लेके गए और उन्होंने वो बक्सा खोला तो उस लिफाफ़े में से क्या निकला? 21 रुप़े निकले तो सब की उमीदे कहां थी और निकला क्या? देश के प्रधान मंतरी इतने बड़े नेता और उन्होंने 21 रुप़े का लिफाफ़ा डाल दिया सब के सामने की लिफाफ़ा तो डल रहा है उसके अंदर क्या है हमें नहीं मालूम तो देखिए मैं तो समझ गई कि ये मोदी जी का लिफाफ़ा खाली है